हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे चैनल नेचुरल जेम्स में। दोस्तों स्पेशलिस्ट हैं हम लोग सुलेमानी हकीक के। सुलेमानी हकीक दुनिया का एक ऐसा स्टोन होता है जो कि एस्ट्रोलॉजी, रिचुअल्स, अनुष्ठान और तंत्र में प्रयोग किया जाता है। चाहे किसी भी धर्म का व्यक्ति हो, इस स्टोन को धारण करके अपने जीवन में बहुत अच्छे लाभ देखे, देखने मिल सकते हैं और लाभ ले सकता है। दोस्तों, ये बहुत ही शानदार नेचुरल क्वालिटी के स्टोन्स होते हैं जो कि जीवन में बहुत अच्छी तरह बेनिफिट पहुंचाने का काम करते हैं। चाहे धन हो, सुख हो, समृद्धि हो, rahu ketu हो, एस्ट्रोलॉजी पर्पस से हो, ब्लैक मैजिक प्रोटेक्शन हो या बिजनेस हो, हर प्रकार से आपको जीवन में ये बहुत अच्छा और शुभ कार्य माना जाने वाला स्टोन इसको कहा जाता है। दोस्तों, सबसे पहले तो हम बात करते हैं, मैं सभी बेनिफिट्स आपको एक एक करके इन स्टोन्स के बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम बात करते हैं कि स्टोन कहाँ मिलता है और कैसे पहचानें कि ये स्टोन असली है। दोस्तों देखिए, इसकी जो ओरिजिन माइन है वो Iran है। केवल और केवल Iran में ही ये स्टोन पाए जाते हैं और Iran में ही ये स्टोन्स मिलते हैं। इसकी जो माइन है पूरे वर्ल्ड में केवल और केवल Iran में ही होती है। ये ईरानी हकीक कहलाता है। जो शुद्ध ईरानी हकीक होते हैं, ये प्राचीन समय से ही इनका प्रयोग एस्ट्रोलॉजर में भी करते हैं, तंत्रा में भी, और किसी प्रकार की जो स्टोन थेरेपी होती है, जो स्टोन करके थेरेपी होती है, उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, Iran माइन का मिलने वाला ये स्टोन होता है और ये काफ़ी डीप माइन के स्टोन होते हैं। मतलब अर्थ जो ग्रेविटी होती है वो बहुत ज़्यादा डीप से इसको प्रदान किया जाता है। हम जो क्वालिटी रखते हैं ये केवल और केवल शुद्ध ईरानी हकीक की रखते हैं, जो कि Iran माइन से मिलता है और अर्थ ग्रेविटी की सबसे डीप माइन का ये शुद्ध और नेचुरल स्टोन होता है। अब आप क्वालिटी की बात करेंगे तो देखिए, फेराफेटिक ग्लाइज लगाकर मैं आपको बताता हूं कि इसके जो सरफेस होते हैं ये बिल्कुल क्लियर देखे जा सकते हैं, जो कि नेचुरल होना चाहिए और जो कि नेचुरल होते हैं। इसमें बहुत सारे सरफेस जो होते हैं वो क्लियर दिखते हैं, आप देख सकते हैं। बहुत मैंने मेरी वीडियो में मैंने टॉर्च लगा के भी आपको ध्यान से समझाया है कि जो उसकी सरफेस होना चाहिए वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल हकीक है, जिसकी कटिंग भी Iran से होती है और इसकी पॉलिशिंग भी Iran से ही स्टोन टू स्टोन करके मंगाई जाती है।
ये दोस्तों बहुत ही गुणकारी और लाभकारी स्टोन होते हैं। ये बड़े साइज़ के स्टोन हैं। तंत्रा में इसका प्रयोग किया जाता है लक्ष्मी प्राप्ति के लिए। अगर घर में किसी भी प्रकार की दरिद्रता होती है, धन की कमी होती है, घर में वास्तु दोष होते हैं, घर में आप दो परिवार के सदस्यों में झगड़ा होता है या किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी होती है, आपका घर फलीभूत नहीं हो रहा है, बहुत ज़्यादा घर में टोने या टोटके की समस्या होती है या घर के परिवार के सदस्य बीमार ज़्यादा रहते हैं, उस परिस्थिति में इस स्टोन को आप सभी सदस्यों या मुखिया के नाम पर सिद्धि करवा के लक्ष्मी शावर मंत्र से अपने घर में स्थापित करिए, घर के मंदिर में। फिर आप इसके चमत्कार देखिएगा कि किस प्रकार से आपके घर की नेगेटिविटी, दरिद्रता, वास्तु दोष या घर में कलह किस प्रकार से ख़त्म होती है, घर सुख और समृद्धि की ओर आगे बढ़ता है। उसी प्रकार से इस स्टोन को सिद्धि करवा के व्यापार स्थल पे आप रखेंगे तो ग्राहक आपकी दुकान से आकर्षित होगा और घर दुकान पे बहुत ही ज़्यादा ग्राहकों की भरमार भीड़ आपके दुकान पे लगेगी। दोस्तों, धनवान बनने के लिए भी इस स्टोन का प्रयोग किया जाता है बहुत ही प्राचीन समय से। सुलेमानी हकीक, सुलेमानी तंत्र और सुलेमानी विद्या का बहुत ही नायाब स्टोन होता है जो कि जीवन में बहुत अच्छे परिणाम आपको दिखा सकता है। इस स्टोन का पेंडेंट बना के या ब्रेसलेट बनाकर भी आप लोग धारण कर सकते हैं। क्वालिटी आपके सामने है कि कितनी फाइन क्वालिटी का ये स्टोन है। इसका प्राइस हंड्रेड रुपीज़ से टू हंड्रेड रुपीज़ पर कैरेट तक होता है। क्वालिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन जेन्युइन आप लेंगे तो लगभग सौ रुपये पर कैरेट से इसकी रेंज शुरू होगी, जो कि आपको अभिमंत्रित करके दिया जाएगा। जो व्यक्ति एस्ट्रोलॉजी पर्पज से इस स्टोन को धारण करना चाहते हैं वो 10 कैरेट से लेके 50 कैरेट तक धारण कर सकते हैं। एस्ट्रोलॉजी पर्पज से पहनने से rahu और केतु के दुष्प्रभाव से आप लोगों को रक्षा होगी। शनि के दुष्प्रभाव और कृपोप नीति से आपको जीवन में अच्छा लाभ देखने मिलेगा। हर प्रकार से शनि के दोष, साढ़े साती या शनि की ढैया से आपको मुक्ति मिलेगी। शनि की दृष्टि से आप लोगों को मुक्ति मिलेगी और जीवन में अच्छे फल आपको देखे जा सकते हैं। दोस्तों, इस स्टोन में देखा गया है कि खराब से खराब जो शनि की दशा होती है उस दशा को अच्छी दशा में बदलने का कार्य करता है, जिससे विपरीत के जो ग्रह होते हैं वो ग्रह स्टेबल होते हैं और उनकी जो ग्रह दशा होती है वो स्टेबल के साथ साथ मजबूत भी होती है।
दोस्तों, बहुत सारे तंत्रा में चाहे रिचुअल हो, अनुष्ठान हो, विद्या हो या तंत्रा हो या एस्ट्रोलॉजी हो, इस सभी पर्पस में इस्तेमाल होने वाला केवल सुलेमानी विद्या का पत्थर होता है। इस पत्थर को बहुत सारी क्रिस्टल थेरेपी में भी इस्तेमाल किया जा सकता है और कर किया जाता है। दोस्तों, बेहद चमत्कारी, शक्तिशाली और तीव्र गुणकारी माने जाने वाला ये स्टोन है। इस स्टोन को धारण करने से जीवन में आप बहुत अच्छे लाभ देखने जा सकते हैं। दोस्तों, इस स्टोन को धारण करने से सम्मोहन शक्ति, मनोबल और कुंडलिनी जागरण तक की शक्तियाँ उत्पन्न होती हुई देखी गई हैं। जीवन में कई प्रकार के कष्टों से इससे निजात पाई जा सकती है। अगर आपको ज़्यादा नज़र लगती है, आकर्षण शक्ति बढ़ाना चाहते हैं या वशीकरण के लिए इसका प्रयोग करना चाहते हैं तो इन स्टोन्स को आप अभिमंत्रित करवा के चांदी का पेंडेंट बना के जिस व्यक्ति के नाम से धारण करेंगे उस व्यक्ति से आपका आपसी प्रेम और मनोबल काफ़ी अच्छा रहेगा। उस शक्ति को आकर्षण शक्ति जागृत कर किया जाता है। बहुत सारी गुप्त साधनाओं में, लक्ष्मी शावर साधनाओं में या लक्ष्मी तंत्र में भी इनका प्रयोग किया जाता है, जो कि धन आकर्षण या धन से रिलेटेड साधनाओं में कार्य आती हैं। दोस्तों, यदि लक्ष्मी शावर मंत्रों से सिद्धि करके इस स्टोन को आप अपने पूजा घर में स्थापित करते हैं या इसको धारण करते हैं तो चमत्कारी रूप से धन आगमन होता है और धन खिंचता है। देखिए, एक चीज़ मैं बताता हूँ, ये स्टोन नेचुरल होते हैं और कुदरत के ही दिए गई शक्ति से हम लोगों को प्रदान होते हैं। मतलब ये हंड्रेड परसेंट नेचुरल होते हैं, केवल इनको जागृत करके आपको इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे लोग इन स्टोन्स को दिखाकर ठगी भी करते हैं या बहुत सारे मार्केट में फैब्रिकेटेड स्टोन भी मिलते हैं, तो इनसे सावधान रखिएगा। इनकी कीमत बहुत ज़्यादा लाखों में नहीं होती है, लेकिन इनके गुण और कार्य लाखों में होते हैं। एक फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, जैसे ये लगभग 20 कैरेट का स्टोन है तो 2000 रुपीज़ से 2500 रुपीज़ तक आपको ये स्टोन मिल जाएगा। ये बड़े साइज़ के स्टोन से या पेंडेंट साइज़ के स्टोन से, ये जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य करते हैं जीवन को आगे बढ़ाने के लिए, सुख और समृद्धि के लिए। हमारे मुस्लिम भाई भी इस स्टोन को धारण कर सकते हैं। मुस्लिम में सुलेमानी विद्या से भी इसकी सिद्धि की जाती है, इसकी पढ़ाई की जाती है, इसमें बहुत सारे आयतों की सिद्धि होती है, जिससे इसको धारण करने से समस्याओं का नाश होता है, जीवन में सुख और समृद्धि बढ़ती है। बहुत सारे धर्म में इसका वर्णन किया गया है, चाहे इस्लाम हो, हिंदू रिचुअल्स हो या इजिप्शियन हो, बहुत सारी जगह पर इन सब का प्रयोग बताया गया है। धर्मों में, देशों में सबने इसके प्रयोग बताए गए हैं कि इस पत्थर को कितना गुणकारी माना जाता है। इसकी जो ओरिजिन माइन है केवल और केवल वर्ल्ड में Iran में ही होती है, लेकिन इंडियन फैब्रिकेटेड स्टोन बहुत ही ज़्यादा देखने मिलते हैं जो कि 100% ग्लास फिलिंग होते हैं और नकली होते हैं। तो उससे सावधान रहिएगा, असली चीज़ खरीदिए ताकि जीवन में अच्छे बेनिफिट्स आप लोगों को मिलते रहें। दोस्तों, आप हम लोगों से इन स्टोन्स को प्राप्त कर सकते हैं जो कि आपके नाम पर सिद्धि करके आप लोगों को दिए जाएंगे, जो कि जीवन में बहुत ही ज़्यादा उन्नति, सुख और समृद्धि पहुंचाने के लिए आपको ये स्टोन रहेंगे। और ये स्टोन फलीभूत होते हैं। हर जातक को, किसी भी कुंडली की राशि को या नक्षत्र के पर्सन को ये स्टोन पहनाया जा सकता है। दोस्तों, बहुत ही दुर्लभ और चमत्कारी इस स्टोन को माना जाता है सुख और समृद्धि के लिए, जीवन में हर प्रकार की सफलता को प्राप्त करने के लिए। हर प्रकार के साइज़ में, हर प्रकार के कट में, रिंग चाहे रिंग साइज़ हो, पेंडेंट साइज़ हो, ओवल शेप हो, राउंड हो, ट्रायंगल हो या रेक्टेंगल हो, आपको सभी प्रकार के स्टोन्स यह हमारे पास असली मिल जाएंगे, जो कि केवल और केवल Iran से मंगाया जाता है और आपके नाम पर तंत्रा से अभिमंत्रित करके देंगे ताकि इसके जो गुण होते हैं वो काफ़ी गुना बढ़ जाएं और जीवन में आपको हर प्रकार की सफलता इन चीज़ों से मिलती रहे। धन्यवाद मेरे दोस्तों, मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।